बुल्टिन का अगास करेंगे राइगर्ड में चक्रधर समारों में अपने ग्रह ग्राम बग्या के कर्मा नर्तकों को मांदर की थाप पर कर्मा नृत्य करते देख मुखे मंदरी विश्णो देश्टाय स्वयं को नहीं रोक सके और मुखे मंच पर हाथ में मांदर थाप मुखे मंदरी स्वयं जम कर थिरके इस दौरान उनके साथ कैबिनेट मंदरी राम विचार निताम और ओपी चौधरी भी जो है नव्रत्य करदू भी नजर आए और वही मत्रा की सांसत प्रसीद अबिनेतरी हिममालिनी ने राइगर में प्रैस कॉंफरेंस की दोरान उन्होंने मुखे मंत्री विश्णोंदेश साई की जम कर तारीफ की उन्होंने कहा कि 36 कर्ड मुखे मंत्री साई के नातरतों में बहुत आगे बढ़ेगा उन्होंने और क्या कुछ कहा आईए आपको दिखाते हैं और सुनवाते हैं इस जगह के बारे में जो मैंने नहीं देखा इतना सुन्दर एक वाटरफॉल है इस बेटर दनाइट नाइगर आपको दिखाते हैं तो मैं चाहूंगी कि इस जगह था बहुत तूरिसम के कि साथ से ना अच्छा बहुत आगे बढ़ सकता है आपको और मेहनत करेंगे तो टूरिसम बहुत बढ़ेगा और पहले मेरे ख्याल में नक्सल का प्रॉब्लम था तो तो तोड़ा लोग आने में हिचके का हिचके चाहते थे अभी मेरे ख्याल में वह से प्रॉब्लम नहीं है और सब मिल चुल के आएगे आगे बढ़ेंगे वो लोग भी और आधिवासी लोग भी साथ में हैं और हमारी डबुल इंडियन सरकार है और हमारे मोदी जी हमेशा चाहते हैं कि चच्चिस गर के लिए जितना भी फंड अलग किया जाए वो कम है हम करेंगे ऐसा उनका कहना है और यहां के सियम विश्नु देव साहर तो वो बहुत अच्चा काम कर रहे हैं और उन्होंने बहुत सारे जन कल्यान इक्ता लिए जो मोदी जी ने इंट्रडियूज कराया है जनता के लिए वो सारा चीज भी वो करते आ रहे हैं स्पेशली पर किसान भाईयों के लिए और महिलाओं के लिए और आदिवासी बस्तक के लोगों के लिए भी तो यह सब मुझे सुनने में आया बहुत अच्छा लगता है कि मैं चाहूंगी कि आपका 36 गड़ सबसे पूरा राजे में नमबर वन बने हैं यह मेरी शुप कामन और वही 36 गड़ विधान सभा के नेतर प्रतिपक्ष डॉक्टर चरद्दास महंत ने रभिवार को मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि मेरे द्वारा 36 गड़ में धान को लेकर जो सवाल उठाया है उस पर विश्णो देश साय सरकार वह उनको चलाने वाले किसी भी मंत्री या आने नेताओं का कोई भी स्वश्टी करण नहीं आया है बहत दुखत की बात है डॉक्टर महंत ने सवाल किया कि क्या साय सरकार ने मान लिया है कि भाजपा सरकार भी 1000 करोड उपे का घोटाला हुआ है डॉक्टर महंत ने कहा कि प्रदेश में विपक्ष साकरात्मग परड़ कराया है इस वाचियों को गरेक्ट पुखती बगाई देता हूं गरेक्ट लिविरालमान है अम इसे प्रात्मा करते है कि प्रदेश की देश की लक्षा तुलक्षा और इम्यती कासी बगाए तिन चाह दिल पहले मने शक्ति लग्ट में प्रदेश का अंग्रिस का प्रदेश के लिए कि आरुप में गाया था कि शक्ति लग्ट में लगवट एक हजार करोन के ज्यादा के रहान जातों सड़ गये हैं यह मिलकत नहीं कूछे हैं और यह पूरी लापरवाही और धर्टाकार का मुदूना है मगर चाह दिल हो गये किसी भी मंत्री या संत्री क किसी का सुझ जवाब ना है तो इतना लापरवाही से जबल इंजन की सर्कार कर रही है यह देखते हैं हम सब कर रहा है जबल इंजन की सर्कार करते हैं मुगर सर्कार अगले इंजन से कर रही है कि इसले इंजन से कर रही है यहाद इंजन से कर रही है यहाद इंजन से कर रह चुकि उन्हे के सांसे मान भी विजे रोगे जी कहते हैं कि हमें अपने वाजों को फुरा करता है। अभ्यवाज साहब ने यह रोग लगाया है कि उन्हें सिमेंट वालों से कुपी गोड़ी पटास पर वसूल की जा रहे हैं। अभी वसूली आजवी तुलाओ के सहुना है कि क्या है। को से हिज़ हैं। ते हमें का मत्री लगाजाए लगाया। उने के माननी मंत्री घर्मानी जो फुर्पर्टी है जो कहते हैं कि हुआ वाजों को फुरा करना है। वादेपूरे करने से लियम बने से कारून बने से उनी के विदायत करा जो वह से जाना मुझे उन्दा कुरंगर मिश्रा जी वह भी कहते हैं कि छक्ति दियार क्या राइपूर सक्ट में रोज इंसात्मग घटना उन्दा उनित्व today वह से लियम आगाक, आपर जों को वह से ब्सक्राइब क्याए करूत्र साहएक को न वां रटने साहत्य म्मिशो्क न या – भसक्ति विय्यों है और उसला ऐं क्यों गटनायग घट रही है, ब कुल लगतार बहनो है या देश्कित्ता ते कारण में कि आपको जाए देखियों को भूल राखे लूगे को बाखेदी, कि आज भूले। जिस तरह से हाशियों का मार का चल रहा है। आए दिव कहीं हमारे चिक्ट कर दोग भर रहे है। और उसलिए मैं आज नहीं, जब से मंत्री सार्थ तब से प्रयाष कर दाएं। यहां एक हांशी का भजरन बन जाए, जहां हम हांशीयों को रखा जाए और दुर्गतिनाओं से बचल जाए, मगर ना तो हमारी सरकार के समय एक उस्थोपाया, ना भारती जनका भारती सरकार कुछे रही है, यह समाजिक और मानवी दुख का का कारण है कि हम दूर्गावाश और चलिए आगे बढ़ते हैं जहां दूर्गजिले में बितिरवाश पंडाल में खोने बारदात सामने आई है, यहां ग्राव नंदनी खुंदनी में दो पक्षों में डीजे को लेकर विवात हुआ, जसमें तीन लोगों की मौत हो गई है, वही एक अन्य घायल है, मामले क जाच पर ताल चारी है, जानकारे के अनुसार बताते चले कि ग्राव नंदनी खुंदनी में पुराना शितला पारा और यादो महलना गुद के कुछ लोगों में विवाद हुआ था, लेकिन उस समय आज से समझाईश के बाद मामला शांत हो गया, बता जा रहा है कि शनिव बार देर बाद वायो यादों से जो है आकाश पटेल को फोन करके शितला मंदिर के पास बुलाया, वाशु दियो जैसे ही वहाँ पहुंचा तो उन लोगों ने उसके साथ मार पेट शुरू कर दी, देखते ही देखते विवाद इतना बढ़ गया कि राजेश व्यादों न और पासु की मौत हो गई जबकि चाको लगने से दूसरे पक्ष के आकाश पटेल की हालत बेहत खराब है, पूरे मामले की जानकारी लगने के बाद दुर गैस बे जितेंदर शुकला मौके पर पहुंचे, पोलिस ने घटा में शामिल 11 लोगों को गिरफ़तार किया है, वह पहिमृत्तक राजेश और करड़ सगे भाई थे और उनके साथ उनका चचेरा भाई वासु यादो भी था, फिलहाल पुलिस सभी आरोपियों के खलाब संबंदे धाराओं में केस दर्ज कर आगे की कारवाई कर रही है आज भाई लोग कहा गये थे कवसाम किस तरह से विवाद हुआ था और किस तरह से डांस वांस दुमान में और किस तरह से आप आरोपियों खिला सज़ा चाहती है जानती कुछ लड़के आये थे हमारे घर में मारने के लिए डंडे लाठी लेके सब लेकिन उस टाइम मेरे भाई लोग नहीं थे उन लोगों को उन लोग मार चुके थी इस कारण से मैं वह वो महले में गए थी उस लड़कों से बात करने लेकिन कोई नी सब अपने घर में चीब गए हैं तो मैं चाहिता हूं कि मैं अपने भाई के हत्यारों को सजा मिलनी चाहिए तो गडेश जी लाने के उपलक्ष में डीजे बजा के सितला मां सितला गडेश समीती के दौरा नंदनी खुन्नी में दांस और गाजय बजे के साथ में लाए जा रहा था तो इसमें यादो लग के चार धन्नू, करन, राजयस और वासू ये चारों भी इसी डीजे पार्टी के साथ में डांस करके सामील हो गए डांस करने के दौरान में धक्का मुकी पर विवाद हुआ भागी पटेल से ये विवाद महां पे लोगों ने सम्झाने बुजाने पर सांक हो ज इन लगभख साड़े ग्यारा बजे नंदी खुद्दी में है सोनू पटेल को इन लोगों घेर के मारा धन्नू, करन, राजयस और वासू ने ये मारपीट की जब लोगों पटेलों को जानकारी थोड़ी सी नाराज़गी होई उसके बाद भी बड़े उर्वों ने इसको सं किया तो वासू बताया यहां जगड़ा होगा जल्दी आजाओ तो सितला मंदीर के पास में मारपीट होने लगी इसी मारपीट में खरन, वासू और राजयस और वासू बड़े सकती के ग्राउं घ्रेड़ा की लाचारवा ने अपनी बेटी को इनसाफ दिलाने के लिए कान खुशी कर ली थी, वृतिका की शादी इसे साल दस माई को डिक्सी के रहने वाले थमेश साहो के साथ हुई थी, वृतिका की मा का कहना है कि उसकी बेटी को दहज के नाम पर परिशान किया जाता था, जिसकी जानकारी बेटी ने कुछ दिन पहले ही उसे दी थी और अब जैनकारी हो और जो दूसी दार है उसको सजा मिलना चाहिए रहने है लेपने पर दिद्धिया उपाद्ध्या और टोर्या में अंतरवाष्टीय साक्षता दिवा सेवंग और लास्ट मेले का यूजन के आगया है जसमें मुख्यमंत्री विश्णो देश्टाय समीत दूर से गर्माने लोगों ने शिर्कत की है इस मौके पर आपको बता दे मुख्यमंत्री विश्णो देश्टाय ने सम्बोधिर भी किया है बोलिये भारत माता की भारत माता की चत्तिसगड महतारी की सरस्वती माता की गनेस भगवान की गनेस भगवान भी बुधि देने वाले है ना आज अंतरास के साक्षर्टा दीव समारो एवाम उल्लास लेला में आज के कारकम की अध्यक्षता कर रहे हमारे राइपूर जिला के प्रभारी मंत्री और शत्तिकर सरकार के वान जलवायू परिवर्तन सहकारिता संसाधन मंत्री स्री केदार कस्यब जी हमारे राइपूर के लोगत्री सांचत पहले सिक्षा मंत्री भी थे आदाने से जिश्मोहन अगरवार जी हमारे विधायकन स्री पुरनर निश्वा जी स्री मतिलाल साहो जी श्री अनुच सर्मा जी पदमस्री श्री गुरु फुत्वन साहिग जी श्री इंद्र कुमार साहो जी हमारे सिक्षा विभाग के सचीव स्री सिधार कुमल परदेशी जी डैरेक्टर संजीव भादी समगर सिक्षा डैरेक्टर कटारा जी सिक्षा विभाग के सभी अधिकारीगन और आज के इस उलास विभाग के सभी राज के दिर्मा का कहे जाने वाले सिक्षा पुडिन सभी देश के बहुत कंधाद इसकुली भाई और पहलो श्री शाक्षीगन और यह साख्षेता मिशन जो विशेश काम कर रहा है प्रिपर्शान श्री मीनेश और मेडिया के साथी गाड़ आप सभी लोगों को सबसे पहले अंतराश्य साक्षर्टा दीवत के बहुत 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 सभाना है बंदो हमारे विज्वानों ने कहा है कि शिक्षा फिकास का मुद मंत्रा है कि शिक्षा प्राप करके दिगरी हासिल करना खाली सरकारी नोकरी प्राथ करने का मात्रम नहीं बलकि मनुष को किसी भी छेत्र में चाहे यह व्यापार है समाब देवा है राजनीती का छेत्र है चाहे किसी भी छेत्र में विकास करना है तो सिक्षा जरूरी है और विज्वानों ने भी कहा है कि सिक्षा के बिना जीवन अथुरा है आज आप सब लोग समझते हैं कि एक सिक्षीत एक साक्षर मनुष जिस तरह से जीवन जीता है दोनों के जीवन जीने में जबिन और आस्मान का फरक बता है और हमारा इंदेश प्राचीन काल सेहीं मिष्व गुरू रहा है सिक्षा के छेत्र में पहुँद अगरणी रहा है नाल अल्ला विश्विद्धालय दख्सिला विश्विद्धालय का नाम आप सुने होगी और दुनिया के बच्चे इन विश्विद्धालों ने सिख्षा प्राथ कर रहे आते थे और यह हमारे देश में कापी पर्यास हो रहा है सिख्षा को आगे बढ़ाने के लिए हमारे देश के सब्सक्राइब मंद्री स्री नरेत मुंदी जी वह भी बहुत पर्यास कर रहे हैं और आदर यह विश्विद्धालों जी बता रहे थे कि पिछले पांक साल इस आक्षंता विश्विद्धालों का काम यहां पर बन था फिर लोग साऌक्षा हो जाए एक अनपर्व्यक्ति एक आसाघ्षा क्यासे जीवन दिता है अदर्य लिधान अगर्वादी बता रहे हैं और कर आप सुम्हों को भी मालू है कि एक अनपर्यक्ति का अठाट आप नग्हान सवंसट्र का है पगद में सोसन होता है जहें हैं मैं 20 अ सांसत रहा कि एक बार एक हमारे संसते छेत्रकार एक आदिवासु ब्यक्ति आया कि उसकी जर्मिन कोईला खडार में चले गई और उसको चोबीसला का मवज़ा मिला था तो सीविर में चोबीसला का चेक पकड़ा दी अब उनके दो बेटे थे दोलों पेटा की अंपड़ी एक दिन ओधिस्कुन नहीं गए यह जेक का होता है उनको समझ में नहीं आ रहा है काज़स का टुकड़ा खाला की घर में दरती है अरोस अलोकुप पता चले गया कि इसको चोबीसला कुपिया जबीन का मौज़ा मिला है तो उससे संपर किये समझाए कि यह चोबीसला का यह चेट है बैंक में जाओ गए तो चोबीसला कुपो मिलेगा और अरोस-अरोस के दोंके उसको पैंक ले गए उड़ना भाव में दस्कत कराए और चोबीसला कुपी आरण कर लिए और छोटा-छोटा नोट उसको एक मोट पूरा मुद्री दो धैला का पांग दी और उसको चलता कर दी और वार्टी पूरा पैसा हजम कर लिए अनुस-पोड़ोस वाली और जब उसको वाप्चित्ता का पता चला तो हमारे पास आया और सारी प्यत्पा उसने पताई कि इस तरह से हमारे साथ फ्रॉड हुआ है तो यह होता है आज साक्षर दाने से अनपड़ दाने सीजिए मैं सची घटना आपको बता रहा हुआ है इस तरह के अने घटना एक खटी नहीं कई बार जविन की दर्श्टी होती है दस बिस्विल की बात होती है और लिखापड़ी होता है उसमें एक एक अकट की दर्श्टी क कर देता है आज बता चलता है तो उसके घटन चलीगी और उसको तामी लगास इसमिल का कि वारों बैंक के पैसा रण करना है अनपड़ या सांचार है किसी का सईयों मिलेता है उसके साथ होता है पिछले सरकार को एक सची घटना में बता रहा है हमारी जस्विले में पंदरस सब्सक्राइब को गोद लिया था वहां का एक पुर्वा परिवार पुर्वा जांते होंगे पुर्वा पिशेज पिछेरों सुचित जन जाती बीटीजी में जवाते है उनके परिवार का 25 सेकड का जोइन खाता था और पिछली सरकार का एक मंत्री वह इकार्दिकर का सब् तो भी मालूल था कि जेग क्या भाथा देख लेता थे तो बहुत तीमें पता चला कि उसको पैसा मेंता है और जाब उसके साथ प्राट हुआ मेरे पाथ यहां पर आया कि प्रतेसंतर का दाईतों का उसको मैं बुलवा कि अहां गवर्नर सब्सक्राइब उस सुच्री विज जी वो थी उनके सामने ठाड़ा किया पुर्वा परिवाद को तीर द्रम उस पकड़ के लाएं यहां पर पुरा प्रेस कांफेंस किया और विडिया के सामने उसको बिठाया और तब जाके उसका पच्ची से कर्चमी वापस हुआ प्रदेश में देश में घठती है और इसलिए और सच है कि हम लोगों को साच्षर करें और पहले प्रोषिक्षा के नाम से अभिजान चलाया गया बोड़े-बुज़ुर्व लोगों को बढ़ाते थे लेकिन अब हमारी देश के सब्धान सम्जिती की चिंता है कि 15 साथ से उपर के इतने भी लोग हैं किसी कारण बस वो इसकोर नहीं जा पाए नहीं पड़ पाए तो इसे लोगों को सब को साच्षर करना है ताकि उनका जीवन ठीक हो और आज से हम लोग सुभारम कर रहे हैं हमारे सच्चिव साथ पताया है कि एक लाग साक्षनता खेंद्र आने वारे समय में पूरे परदेश में बोलेंगे आज उसकी सुर्वात यहां से कर रहे हैं और कि एक लाग बना रहे हैं जो दब्दस को साच्षर करेंगे बंदू में बताना चाहूंगा कि दुनिया में शिक्षा है जिसको जितना ताम करेंगे उतना बढ़ता है जिसलिए मेरा आग्रह होगा कि यह जो हमारे वालेंटियर से इस दिख्षक है उनका तो दाइटों है वह बड़ा पून्य का काम वह वीड़ा उठाय है लेकिन हम सब का भी नागरिक के नाजिक अब हमारे पास समय है रोस प्रोस में कोई सब्सक्रों लोग है तो समय निकालकर उनकों कुंशे का मक्षर यां तो दें फुड़ा पर लिक सब्सक्राइब दस्चत कर लें इतना अगर हम करते हैं तो यह सिक्षा दाम महां कल्यान है बहुत बड़ा यह दाम है पुन्य का क्राम है इसलिए आज की चौसर पर हम यहांवान करना चाहिए कि सभी लोग मिलकर आज काफी लोग हमारी 36 गड़ में और साख्षार है काफी लोग उनको साख्षार करना है दसलाग का पिड़ा हम लोगों ने उठाया है लेकिन और जादा लोगों को कर पाएंगे तो और अच्छा होगा और नई सिक्षानी जी 2020 जो आजर ने मोर्ती जी कि इस देश में लागू किये हैं और हमारी चत्तिवी की सरकार ने उसको एड़ाप किया है नहीं सिक्षानी जी तो अज़ाद जी हम लोग भी लागू किये हैं अब 16-18 इस्थाने पूली में भी पढ़ाई होगी और पढ़ाई सुरू भी हो गई है आदाने पनानकुंती ज लागू किये हैं और 2011 इसको नमारी प्रदेश के उसमें सामिल भी हो चुके हैं और इन इसकोलों को बिल्कुल उन्नत बनाना है इसमार्ट कलास में पर सुरू करना है इसके लिए बुरा बंड के तो आप सुन रहे थे मुक्यमंत्री विश्टो देशाय को फिलहाल इस विल् नमस्कार